नमस्कार, मैं हूं Dibang. एबीपी न्यूज के स्पेशल शो प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपका स्वागत है. 2024 चुनाव की गर्मी तेज हो रही है. देश की बड़ी पार्टियों के नेताओं के साथ-साथ इस बार नजर रहेगी हमारे आज के खास मेहमान AIMIM के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी पर. आपका स्वागत है.
शुक्रिया।
आपसे सभी जरूरी सवाल होंगे, लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट.
मुसलमान इस मुल्क की आजादी के लिए सबसे ज्यादा अपना खून बहाए. जब से नरेंद्र मोदी की हुकूमत बनी उस वक्त से ये पूरी कोशिश की जा रही है कि इस मुल्क को एक हिंदुत्व राष्ट्र में तब्दील किया जाए. गौरक्षकों को जो आजादी है वो आजादी उनको नहीं मिलनी चाहिए. कब तक अल्फाज और भाषण देते रहेंगे आप?
मुद्दा कोई भी हो, AIMIM के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी का विचार जरूर आता है. पेशे से बैरिस्टर ओवैसी एक जोरदार वक्ता हैं. मुस्लिम सवालों को वो इस तीखेपन से उठाते हैं कि उनके राजनीतिक विरोधी उनकी तुलना जिन्ना से करते हैं.
ये तो सारे उन लोगों की तारीफ करते जो भारत के मुगल आक्रांता और लुटेरा थे. ये ओवैसी अगर 1947 के पहले होते, ये सुपर जिन्ना होते, और आज के भी ये सुपर जिन्ना बनने की कोशिश कर रहे हैं.
2004 से लगातार वो लोकसभा के सदस्य हैं. उससे पहले उन्नीस सौ चौरानवे से 2004 के बीच वो आंध्र प्रदेश विधानसभा के सदस्य रहे हैं. ओवैसी को राजनीति उनके पिता सलाहुद्दीन ओवैसी से विरासत में मिली है, जो हैदराबाद के सांसद होते थे. ओवैसी सबसे ज्यादा मुस्लिम हितों का सवाल उठाते हैं, लेकिन सेकुलर कहने वाले उनके विरोधी उनको सेकुलर वोट काटने वाला और बीजेपी को फायदा पहुंचाने वाला मानते हैं. ओवैसी लगातार इसका खंडन करते रहे हैं.
बड़े चुनाव होने वाले हैं 2024 के, उसमें आप नीतीश कुमार को कैसे देखते हैं, ये ध्यान में रखते हुए कि राज्य में आप उनकी सरकार का समर्थन कर रहे हैं?
उनको इस तरह देखते हैं कि जब गोधरा हुआ था वो रेलवे मंत्री थे, वो इंक्वायरी कराना नहीं चाहते थे. उनको हमने इस तरह भी देखा कि वो उस वक्त कैबिनेट में मंत्री थे रेलवे के. हमने उनको इस तरह भी देखा कि वो भाजपा के साथ थे, आ, सरकार बनाई, फिर छोड़ा उन्होंने 15 में, फिर 17 में फिर मोदी के साथ चले गए, अब फिर छोड़े हैं. तो उनको इस तरह से देखते हैं.
वो एक जो कोशिश कर रहे हैं विपक्ष को एकजुट करने की, आप उसके साथ हैं, नहीं हैं, कहाँ हैं?
देखिए, मेरा मानना यह है कि अगर आप वन टू वन मुकाबला करेंगे मोदी से तो फिर वो फ़ायदेमंद नहीं होगा.
बीजेपी को मुकाबला करने का तरीका कुछ और होना चाहिए।
आप क्या सुझाव दे रहे हैं?
तो 540, अ, हमारे 43 पार्लियामेंट सीट्स हैं, उस हर सीट पर हमको मुकाबला करना चाहिए। और मुकाबला ये होना चाहिए कि बताइए आपने यहाँ पर क्या काम किया, क्या नहीं काम किया। अगर वन टू वन मुकाबला होगा तो फिर, अ, मोदी छुप जाएंगे नेहरू के पीछे, मुग़लों के पीछे, सिस्टम के पीछे, तो उनको छुपने की इजाज़त नहीं देनी चाहिए। और मोदी के पीछे इनके कैंडिडेट छुप जाते हैं। हमको ये पूछना पड़ेगा कि अगर उनका नेशनलिज्म इतना ताकतवर नेशनलिज्म है और तो फिर वो चीन हमारी 1000 स्क्वायर किलोमीटर पर ज़मीन पर कब्ज़ा करके बैठा है। हमको इस, हम ये साबित कर चुके हैं, देश को बताना पड़ेगा कि नरेंद्र मोदी ने देश को झूठ कहा था कि ना कोई घुसा है ना कोई घुस सकता है। आज हमारे ग्रेजिंग राइट्स हम नहीं कर सक रहे हैं। हमको देश को बताना पड़ेगा कि इतने पावरफुल वो प्राइम मिनिस्टर हैं नेहरू के बाद, उसके बावजूद भी वो शिकायत करते हैं सिस्टम की। तो ये मैं चाहता हूँ कि देश में खिचड़ी हुकूमत बने।
चाहते हैं आप?
हाँ बिल्कुल, इसलिए कि 2004 से 2014 तक 9% का ग्रोथ रेट था हमारे पास। अब यहाँ पर तो 3-4% भी नहीं हो रहा है। तब मोदी और भाजपा बोलेंगे नहीं नहीं कोविड आ गया। भाई कोविड से पहले भी इकोनॉमी गिर रही थी, यूक्रेन से पहले भी इकोनॉमी गिर रही थी। तो जब मनमोहन सिंह की सरकार थी तो कोई एक पार्टी के पास 300 एमपी तो नहीं थे। यही मिली जुली खिचड़ी सरकार थी। तो खिचड़ी जो है हैदराबाद की अलग है, यूपी की अलग है, बंगाल की अलग है। तो खिचड़ी की सरकार बनेगी तो इस मुल्क की डाइवर्सिटी, उसका प्लुरलिज्म रिफ्लेक्ट होगा। क्योंकि नरेंद्र मोदी तो सिर्फ अपनी बात करते हैं, इंडिविजुअल एक कल्चर की, एक रिलीजन की एक बात करते हैं, तो वो तो देश को डिफाइन नहीं करता वो।
तो अगर खिचड़ी सरकार बनेगी तो क्या आपको लगता है कि नीतीश कुमार उसके नेता हो सकते हैं? ये बात ध्यान में रखते हुए कि उन पर भाई भतीजावाद का कोई आरोप नहीं है, उन पर भ्रष्टाचार के आरोप नहीं हैं, खुद बीजेपी के नेता प्रेस कॉन्फ्रेंस में मान चुके हैं कि वो बहुत मेहनत करते हैं, बड़े एफिशिएंट हैं, अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं।
देखिए एक बात सुनिए, नहीं तो वो तो भाजपा वालों को बोलना पड़ेगा ना। जब आप एक पलंग पर एक साथ सो रहे थे तो बोलना ही पड़ेगा उनको, तो बोलना ही पड़ेगा। वो कैसा बोलेंगे उनको बुरा? आप ये, मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि शहजादे के लिए, नीतीश के लिए, चाचा के लिए, दीदी के लिए तो आप सरकार नहीं बनाना चाहिए। सरकार बननी चाहिए देश के लिए, देश के जनता के लिए। वैसे तो आरोप के चंद्रशेखर राव पर भी कुछ नहीं है, कोई आरोप नहीं उन पर भी।
तो आप क्या चाह रहे हैं कि चंद्रशेखर राव बनने चाहिए प्रधानमंत्री?
नहीं नहीं, आप जब कह रहे हैं कि आरोप, भाई नीतीश कुमार के ऊपर सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क तो उनकी आ, बोलते ना कि मिजाज में ठहराव है या नहीं है, उनका आप देख लीजिए।
आप
जॉर्ज साहब के साथ थे, फिर उन्होंने माने शुरू में लालू जी के साथ थे, फिर जॉर्ज साहब, फिर अटल बिहारी वाजपेयी, गोधरा हुआ, गुजरात हुआ, तो ये तो उनका ये भी तो सामने है ना, हर चीज़ को सामने रखना पड़ेगा। और फिर आप जितने भी लोग, जो लोग दावेदारी आज पेश कर रहे हैं, उन्होंने पार्लियामेंट में क्या रिकॉर्ड है उनका देख लीजिए। यूएपी आया तो कांग्रेस ने यूएपी के अमेंडमेंट को सपोर्ट कर दिया। अब यूएपीए में जेल में कौन बैठा है? कोई कांग्रेसी बैठा है, कोई नीतीश के पार्टी का बैठा है, मुसलमान, दलित, आदिवासी और जो डिसेंटर्स हैं वो बैठे हुए हैं।
बिहार में जो आपकी पार्टी है उसके कुछ सदस्य गए आरजेडी में, इसके पर्दे के पीछे काफी काम हुआ। उस दौरान क्या आपकी बात हुई किसी बिहार के नेता से, मुख्यमंत्री से या मौजूदा उप मुख्यमंत्री से?
नहीं नहीं, जिस किसी ने भी ये हरकत की है उसका जवाब हम सीमांचल जाकर देंगे, क्योंकि जब कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता एक मुसलमानों की एक लीडरशिप जो उभरी थी और उभर कर रहेगी, तो इंशाअल्लाह उसका जवाब हम देंगे, सीमांचल की सरजमीन पर देंगे, बिहार जाकर देंगे।
मैं कह रहा हूं कि कोई आपकी अंडरस्टैंडिंग थी कि आरजेडी को सबसे बड़ी पार्टी बनाना है?
नहीं नहीं, हम तो इन सब से मुकाबला किए। हम तो आरजेडी के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़े, नीतीश के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़े, भाजपा के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़े, कांग्रेस के ख़िलाफ़ लड़े। तो उसके बाद ये चीज़ होती है, तो इस, इसका जवाब हम देंगे ज़रूर।
जैसा आपने नीतीश का कैरेक्टर बताया कि कैसा वो जंप करते रहे, उनकी कोई क्रेडिबिलिटी का सवाल उठता है। अब केसीआर जाके तेजस्वी से मिलते हैं, केसीआर जाके लालू यादव से मिलते हैं, केसीआर ने दोस्ती का हाथ बढ़ाया है उनके तरफ, केसीआर के साथ आप पार्टनर हो तेलंगाना में, बिहार में लालू यादव और आरजेडी इनके खिलाफ फतह करते हैं, आंध्र प्रदेश में यानी तेलंगाना में आप केसीआर के साथ हैं, तो ये कैसा फिर देखा जाएगा? फिर नीतीश जो करता है और आप जो करते हैं उसमें ज़्यादा फर्क तो दिखता नहीं।
नहीं ते, ते, नहीं, तेलंगाना में मैं केसीआर के साथ कोई पावर शेयर नहीं कर रहा हूँ, मेरा कोई मिनिस्टर नहीं है, और मुझे इससे पहले वो बोले भी थे, मेला नहीं चाहिए हमको। हैदराबाद का ग्रेटर हैदराबाद का इलेक्शन हुआ था तो हमसे कहा गया कि डिप्टी मेयर ले जाओ, हम बोले नहीं, नहीं डिप्टी मेयर नहीं चाहिए हमको, नहीं लिया हम। तो हम कोई उनसे पावर शेयरिंग नहीं कर रहे हैं।
अंडरस्टैंडिंग तो है, समर्थन तो करते हैं उनका आप सर राज्य, राज्य में।
नहीं नहीं, अंडरस्टैंडिंग नहीं, देखिए जहाँ पर वो सही काम करेंगे उसका समर्थन करते हैं, जहाँ नहीं करते उनकी मुखालिफत करते हैं। हाँ, यकीनन उस आदमी को क्रेडिट देना पड़ेगा कि उन्होंने तेलंगाना को लाया, उसको क्रेडिट देना पड़ेगा कि तेलंगाना में जो उन्होंने डेवलपमेंट किया, चाहे वो इरिगेशन को लेकर, पीने के पानी को लेकर, बिजली को लेकर, और फिर जो हैदराबाद का जो फिनोमिनल ग्रोथ हुआ उसका क्रेडिट देना पड़ेगा, क्योंकि आपने नीतीश कुमार की बड़ी तारीफ में काफ़ी फूल बरसा दिए। तो हम बोले भाई जब फूल बरसा रहे हैं तो केसीआर पर भी थोड़ा पत्ती बरसा दीजिए, फूल नहीं तो फूल की पत्ती बरसा दीजिए। तो इसलिए हमने उसका ये कहा है।
नीतीश को आप एक तरीके से खारिज कर रहे हैं,
नहीं, मैं कौन होता हूँ खारिज करने वाला? कौन?
आपकी क्या राय है नीतीश पर?
नहीं नहीं, आपने मुझसे देखिए, हाँ, देखिए हमारी राय ये है कि दोबारा भाजपा की सरकार ना बने, नंबर वन।
आपकी राय उनको खारिज करती है। एक बात।
और उसके लिए अगर कोई ये कहेगा कि मेजोरिटेरियन फॉर्म ऑफ पॉलिटिक्स को असदुद्दीन ओवैसी को फॉलो करना पड़ेगा, मैं नहीं फॉलो करूंगा, मैं हरगिज़ नहीं करूंगा। अगर आप बोलेंगे सॉफ्ट हिंदुत्व को फॉलो करना पड़ेगा, मैं नहीं फॉलो करूंगा। फिर आप में और बीजेपी मोदी में क्या फ़र्क रहेगा? उस उस हद तक तो मेरा मेरी मुझे क्लैरिटी है।
आपकी तरफ से अगर आपसे पूछा जाए तो कौन होने चाहिए प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार विपक्ष की तरफ से?
नहीं, मैं इस बात को मैं, मैं इस बात को मानने को तैयार ही नहीं हूं कि वन टू वन मुकाबला होना चाहिए, नहीं होना चाहिए वो।
प्रधानमंत्री पद का तो एक ही उम्मीदवार होगा, एक ही प्रधानमंत्री।
हाँ तो भाई पाँच सौ फाइव फोर्टी थ्री एम पी के लोकसभा की सीटें हैं, देश में बहुत से ज्ञानी और काबिल लोग हैं, आप सिर्फ चेहरों पे जाकर मुकाबला करेंगे, बीजेपी को फायदा हो जाएगा।
तो तीन चार लोगों के नाम बता दीजिए।
अरे क्यों तीन चार लोगों के नाम बताएंगे? 130 करोड़ का देश है, कोई भी बनेगा उसमें।
चलिए मैंने कह दिया, पहला नाम मैं खुद बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं असदुद्दीन ओवैसी।
मैं मैं कोई नाम नहीं बोलूंगा। मैं इन इन ये देखिए, मोदी के नाम को आपने इतना बड़ा चढ़ाकर पेश कर दिया, मैंने आपने तमाम लोग जो भी हैं कि क्या हुआ भाई, पंडित नेहरू के बाद इतना बड़ी मेजॉरिटी के साथ एक पावरफुल प्राइम मिनिस्टर आया, उन्होंने देश के लिए क्या किया? आज भी 20 करोड़ लोग रात में भूखे सोते हैं, साढ़े चार हज़ार बच्चे रोज़ मरते हैं, सुसाइड सबसे ज़्यादा इस साल हुआ है, किसानों की इनकम छोड़िए, इनकम गिर चुकी है, महंगाई आसमानों को सर छू रही है, इन्फ्लेशन, बेरोज़गारी सबसे ज़्यादा पूरे देश, पूरे दुनिया में अगर है तो भारत में है। तो ये चेहरे पर मत जाइए। कमज़ोर मनमोहन सिंह कमज़ोरी थे, मगर इतने लोगों इत, इतना बुरा हाल तो नहीं था ना। सब पार्टियां थी उसमें, कांग्रेस बड़ी पार्टी ज़रूर थी, वो सब खिचड़ी सरकार थी। तो चलिए कमज़ोर को प्राइम मिनिस्टर बनाते हैं और देखते हैं देश तरक्की करेगा नहीं करेगा।
पहला नाम मैं ले रहा हूं असदुद्दीन ओवैसी।
ना, हरगिज नहीं, नहीं है, बिल्कुल नहीं।
कमजोर?
सब आप लिख आप लिख कर रख लीजिए, मुझे कभी शौक था ना कभी है ना, मैं ख्वाब में भी सोचता हूँ चीज़ों को, सवाल ही पैदा नहीं होता।
तो तीन नाम आप बता नहीं सकते हैं,
अरे क्यों बताऊंगा मेरे नाम, मैं क्यों बताऊंगा नाम, मैं हरगिज नहीं बताऊंगा उन नामों को। क्या बताएंगे भाई आप, शहजादे, दीदी, चाचा, ये क्या है, ये छोड़ दीजिए इनको, देश बहुत बड़ा है इन लोगों से।
ये सब खारिज। ममता बनर्जी खारिज, राहुल गांधी खारिज, नीतीश कुमार खारिज।
खारिज नहीं, मैं मैं किसी को खारिज कर ना, नहीं नहीं, ना मैं किसी ना मैं किसी को खारिज कर रहा हूं, ना मैं किसी को अपनी जबान से बोलने वाला हूं। मैं ये कह रहा हूं कि अगर आपको भाजपा को हराने का है, मोदी को हराना है, आप चेहरों पर मत जाइए, आप उस 543 पार्लियामेंट के सेगमेंट में जाकर आप बताइए, उनसे पूछिए कि तुम मोदी के पीछे नहीं छुपोगे, और हम मोदी जी से कहेंगे कि आप नेहरू के पीछे नहीं छुपेंगे, मुगलों के पीछे नहीं छुपेंगे, फेक नेशनलिज्म के पीछे आप नहीं छुपेंगे। आपको बोलना पड़ेगा कि अमित शाह ने कहा था अगर पाकिस्तान से अगर गोली चलेगी तो हम बम बरसाएंगे। अरे बरसाइए ना चीन के ऊपर, क्योंकि चीन जान चुका है कि नरेंद्र मोदी अपनी डोमेस्टिक पॉपुलैरिटी के लिए कोई ऐसा काम चीन के खिलाफ नहीं करेंगे, तो चीन उस कमजोरी को समझ चुका है। इसीलिए हम हद तो ये हो गई कि हमारी 50,000 फौज चीन से देख रही, आंख में आंख डाल रही, बावजूद उसकी ज़मीन पर कब्जा कर रहे हैं, हम मिलिट्री ड्रिल्स कर रहे हैं उनके साथ। ये कौन सा नेशनलिज्म बताइए? जो फौज हमारी ज़मीन पर कब्जा करके बैठी है, हम रशिया में उनके साथ मिलिट्री ड्रिल कर रहे हैं। यही तो क्वेश्चन करना पड़ेगा।
आपने खुद ये बात कहा कि आप मुस्लिमों की बात करते हैं, वो हिंदुओं की बात करते हैं, तो ऐसे में तो उनके पास एक बहुसंख्यक समाज है ही है और उसके लिए कहीं ना कहीं आप भी जिम्मेदार हैं, ऐसा मानते हैं आप?
नहीं, आपकी बात सही है, मैं ही जिम्मेदार हूँ, दूसरे कोई जिम्मेदार नहीं है। जो नो कॉन्फिडेंस मोशन लाकर न, न, देश के प्रधानमंत्री के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन ले जाए, गले मिल लिए उनसे, हम जिम्मेदार हैं। हमें देखिए, मैंने खुद आ, हमारी पार्टी ने 500 सीट लड़े थे शायद, इसीलिए वो जीत गए। भाई 31% हिंदू और 2014 में नरेंद्र मोदी जी को मिला था, ये सी एस डी एस का सर्वे है। 2019 आते आते 37% हो गया, वो हम जिम्मेदार हैं उसके। मैं सिर्फ 3 पार्लियामेंट की सीट लड़ा। आप ये देखिए कि सबसे ज़्यादा सीट लड़ कौन रहा है और कौन मुसलमानों को ये ख्वाब दिखाकर वोट लेता है कि हम भाजपा को हराएंगे। ये सब चीज़ें हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कभी भी किसी भी मंच से हिंदू मुस्लिम की बात नहीं की, वो सीधे सभी वर्गों की बात करते हैं।
नहीं की, नहीं की।
लेकिन आप, आप जो है हमेशा मंचों से सिर्फ मुस्लिमों की बात करते हैं, तो क्या इसे ना माना जाए कि कहीं ना कहीं आप उनको फायदा पहुंचाने के लिए काम करते हैं और विपक्ष भी लगातार आप पर यह आरोप लगाता रहा है?
आप, आप अपने चैनल को झूठ नहीं, नहीं, आप अपने चैनल ना ना आप सुनिए, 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 मुझे परवाह नहीं उसकी। आप, आप अपने चैनल को झूठ साबित कर रहे हैं। आप ही के चैनल पर दिखाया गया कि मोदी जी ने कहा था कपड़े देखकर पहचानो। आप ही के चैनल पर दिखाया गया था कि खब्रस्तान, शमशान, रमजान किसने कहा था? ये मैंने कहा था, देश के प्रधानमंत्री ने कहा था। फिर लोकसभा में पहला भाषण नरेंद्र मोदी का बहैसियत प्रधानमंत्री के 1200 साल की सत्ता के बाद हमको गुलामी के बाद सत्ता मिली है, मैंने कहा था। मुझे इल्ज़ाम लगाना लगाइए, आपका जमहूरी हक है, मगर सच्चाई क्या है वो तो बताइए ना। सच्चाई ये है कि आप में इतनी काबिलियत नहीं है कि आप भाजपा को हरा पा रहे हैं, तो आपको लगता है भाई आप हारते हैं तो मुसलमान जिम्मेदार, आप जीतते हैं तो आपका परिवार जिम्मेदार। ये तो आपकी, जिसको उर्दू में कहते हैं हिपोक्रेसी या मुनाफिकत है उन लोगों की।
बिहार में आपके एक ही विधायक हैं अख्तरुल ईमान, उन्होंने सपोर्ट किया नीतीश सरकार का।
बिल्कुल किया, किया, बिल्कुल बिल्कुल किया।
ये वही नीतीश कुमार है जिनकी खूबियां आपने अभी गिनाई।
देखिए बिल्कुल उन, उन, नहीं, उन खूबियां नहीं बल्कि उन, ये तो उनका जो सीवी है वो।
एक तरफ तो आप सपोर्ट करेंगे, दूसरी तरफ आप उनकी खूबियां भी गिनाएंगे, तो आपका स्टैंड क्या है फिर?
नहीं, खूबियां गिनाना तो अच्छी बात है ना।
जिस तरह की आप खूबियां गिना रहे हैं,
नहीं नहीं, बिल्कुल सच्चाई को, अगर सच्चाई को बयान करना तो अच्छी बात है ना। और हमने क्यों सपोर्ट किया सुनिए, हमने इसलिए सपोर्ट किया, हमारे लीडर अख्तरुल ईमान साहब ने खड़े होकर असेंबली में कहा कि हम बीजेपी को वोट नहीं दे सकते ना देंगे, मगर हम आपसे उम्मीद कर रहे हैं कि आप दोबारा अपना स्टैंड चेंज नहीं करेंगे। हमने उनसे ये भी कहा कि आप बिहार में कुर्मियों के लीडर हैं और राजद के लोग यादवों के नेता हैं, तो आप एक डिप्टी चीफ मिनिस्टर मुसलमान को बनाइए। और सबसे अहम बात आपने कही कि सीमांचल से इंसाफ करिए, जो भारत का सबसे पिछड़ा इलाका है, तो इसीलिए हम हमने सपोर्ट किया। मगर इसका यह मतलब नहीं है कि हम आगे जाकर उनके खिलाफ नहीं जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे। हम सीमांचल की लड़ाई लड़ते आए और लड़ते रहेंगे।
लोग देख रहे हैं कि एक तरफ आप सपोर्ट कर रहे हैं, दूसरी तरफ आप ऐसी बात कर रहे हैं। अगर ऐसे ही हैं, उन पे भरोसा नहीं किया जा सकता, वो इधर से उधर मैं ये पूछ रहा हूं कि आप एक तरफ सपोर्ट कर रहे हैं, दिल्ली में आ जाते हैं उनके खिलाफ बोलते हैं, बिहार में उनके साथ खड़े हो जाते हैं।
तो आप ये, आप ये, आ, देखिए, बिहार, बिहार में उनके साथ नहीं, बिहार की जनता के फायदे के लिए बीजेपी को रोकना था। हम, हम तो नीतीश कुमार को आईना दिखा दिए कि आप कल तक वहां पर थे, आप उनको छोड़ के आए और आप यहां पर आके बैठ गए।
अरे उनका समर्थन कर रहे हैं तो साथ नहीं होना, और
कोई साथ नहीं है, उनके बिल्कुल साथ नहीं है, उनके बिल्कुल साथ नहीं। हमको वोट देना है। यहां पर भी हम पार्लियामेंट में हैं। यूएपीए का अमेंडमेंट अमित शाह लेकर आए 2019 में, कांग्रेस ने वोट दिया, मैंने नहीं दिया।
उधर मत जाइए, लोग देख रहे हैं, लोग ये पूछ रहे हैं कि आप समर्थन कर रहे हैं और समर्थन करने के बावजूद आप कह रहे हैं कि हम साथ नहीं हैं।
अरे दे, देखने दीजिए, अरे देखने दीजिए,
साथ होना और क्या होता है?
बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। क्या पावर शेयरिंग कर रहे हैं? पावर शेयरिंग कर रहे हैं, कोई मंत्री है हमारा, समर्थन ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस साथ दिए।
समर्थन कर रहे हैं ना,
अब आप देखिए क्या होगा जिस दिन बिहार में क्यों, क्यों बिल्कुल दिया है, बिल्कुल दिया है, बिल्कुल दिया है।
एब्सटेन भी नहीं किया, ऐसा नहीं किया कि आपने वोट नहीं दिया, आपने वोट दिया, उनके हक में दिया और कह रहे हैं नहीं हम साथ नहीं हैं।
किस लिए दिया है वो हमारे पार्टी लीडर ने, एमएलए ने वाजे कर दिया उसको, बिल्कुल दिया है, क्यों नहीं देंगे, दिया है बराबर।
आपने कहा कि ये छोटा एनआरसी है, मदरसों का जो सर्वे हो रहा है, आपका मतलब क्या है इससे?
हम्म। देखिए, अनरिकग्नाइज मदरसे हैं, इलीगल तो नहीं है ना, नंबर वन। अनरजिस्टर्ड हैं, ठीक है, क्योंकि वो मदरसा यूपी बोर्ड के तहत रजिस्टर्ड नहीं है। आप सर्वे क्यों करा रहे हैं? आप ये कह रहे हैं कि national commission for child rights ने उनको कहा है। भाई national commission of child rights के फंक्शन में आता ही नहीं है सर्वे कराना वो। और national commission of child rights तो सिर्फ क्रिश्चियन और मुसलमानों के खिलाफ वो इस्तेमाल होता है, वो तो अड्डा बना हुआ हिंदुत्व आइडियोलॉजी के लिए। हम ये कह रहे हैं कि आप सर्वे कराएंगे और आप ये देखेंगे कि कितने टीचर है, कितने वो हैं। एक बात बताइए, national commission of minority rights में कि उनको पूछिए, उनको मालूम कि हिदाया के माने क्या है, आलिम फाजिल किसको कहते, मुहद्दिस किसको कहते, मुफ्ती किसको कहते। अरे आप सर्वे कराकर और डेटा जमा करके आप बाद में हरास करेंगे, तो इसीलिए मैंने कहा छोटा एनआरसी है। अगर आपको सर्वे कराना था तो आप उत्तर प्रदेश के पूरे गवर्नमेंट स्कूल्स का करा लीजिए, प्राइवेट स्कूल्स का कराइए, भाई उसमें पढ़ने वाले बच्चे बच्चे नहीं है क्या? और वो आर्टिकल 30 के तहत मदरसे चलते हैं, संविधान का आर्टिकल 30 है वो, आप उसमें इंटरफेयर नहीं कर सकते। आप सर्वे क्यों करा रहे हैं? आप हरास करना चाह रहे हैं। आज आप देख रहे हैं कि दारुल उलूम हो, जमीयतुल उलमा हो, बड़े बड़े मदरसे आज उसकी मुखालिफत कर रहे हैं। शुरू में तो आपने हमको माशाअल्लाह से काफ़ी हमारे को आपने मकबूल कर दिया, मगर ये सच है, क्यों सर्वे करेंगे आप? सर्वे सबका करिए ना। अच्छा, और एक बात, आखिरी बात, मिनिस्ट्री ऑफ हायर एजुकेशन में यूआईडीएसई का सर्वे हो चुका है। मंडल लेवल पर किस स्कूल में कितने टॉयलेट हैं, ब्लॉक लेवल पर कि स्कूल में कितने टॉयलेट हैं, क्लासेस, क्लासरूम्स हैं, टीचर हैं, वो सर्वे ऑलरेडी है आपका, ने ले लीजिए उनसे। आप आप सिर्फ ये सर्वे क्यों करना चाह रहे हैं?
ये आप जान रहे हैं ना कि करीब 16,000 ऐसे मदरसे हैं जो रजिस्टर्ड हैं, 40,000 के आसपास हैं जो रजिस्टर्ड नहीं है, जिनका सर्वे की बात हो रही है। भाई ये देखना चाह रहे हैं कौन से सब्जेक्ट पढ़ते हैं, क्या आपको परेशानी क्या है सर्वे से?
क्यों क्यों देखेंगे आप?
नहीं, आपको सर्वे से बाथरूम बने हैं कि नहीं बने हैं, बच्चों को,
नहीं, आप क्यों देखेंगे? अरे आप देखिए, सर्वे आप बोल रहे हैं ना, यूआईडीएसई, सुनिए, यूआईडीएसई का सर्वे ब्लॉक मंडल लेवल पर डेटा अवेलेबल है, ले लीजिए ना।
आपको परेशानी क्या है सर्वे से, ये जानना चाह रहा हूं।
और आप मदरसे जो यूपी मदरसा बोर्ड रजिस्टर्ड है, आपने उनके पैसे नहीं दिए 5 साल में उन टीचरों के, आपने सिर्फ 4 महीने के तन, 5 महीने की तनख्वाह दिए। भाई दीजिए ना आप, 700-800 करोड़ बाकी है, देते क्यों नहीं आप? जो सर्वे आपका रजिस्टर्ड है उनके पैसे नहीं देंगे आप। जो अनरिकग्नाइज्ड है, जो आपका रजिस्टर्ड नहीं है, जो अपने पैसों से चल रहे हैं, आप क्यों कराएंगे सर्वे? भाई मैं उस मदरसे में क्या पढ़ा रहा हूं वो तो जो मदरसा है वो तय, तय करेंगे। अच्छा, आरएसएस के जो, जो स्कूल्स हैं, सर्वे कराइए उसमें, शिशु विहार में, सरस्वती जो, उसमें नहीं करेंगे सर्वे आप? उसमें जरूरत नहीं है बच्चों को क्या पढ़ाया जा रहा है, क्या टॉयलेट्स हैं, कितने क्लासरूम्स हैं। तो ये टारगेटेड सर्वे किया जा रहा है, इसलिए छोटा एनआरसी है ये।
जी
बहुत सारे मदरसे को लेकर के मुस्लिम समाज के अंदर भी काफ़ी आवाज़ें उठती रही हैं और ये भी आरोप लगता रहा कि भाई मदरसों में जो कुछ पढ़ाया जा, जाता है वो क्वालिटी एजुकेशन नहीं होती है। तो अगर मदरसों में एक मदरसों को एक कॉमन स्कूल की तरह चलाया जाए और जो धार्मिक तालीम है वो एडिशनल तौर पे उसमें दी जाए, जैसे बहुत सारों में होता भी है, तो उसमें क्या हर्ज है?
नहीं, आप देखिए एक बात समझिए प्लीज, मदरसे जब खुलते हैं ना, जो ये अनएडेड मदरसे हैं, इनको संविधान के आर्टिकल 30 का प्रोटेक्शन है, आप फोर्स नहीं कर सकते मुझे, नंबर वन।
हाँ,
दूसरी चीज भाई, जो मदरसे मदरसा मॉडर्नाइजेशन बोर्ड रजिस्टर्ड है, आप पांच साल में पांच महीने की टीचर्स को तनख्वाह नहीं दिया आप। मेरा सवाल था मुख्तार अब्बास नकवी ने दिसंबर 2021 को आप निकाल कर देख लीजिए, आप पैसे नहीं देते। तीसरा ये है कि भाई उसमें मॉडर्न एजुकेशन, भाई मॉडर्न एजुकेशन पढ़ाया जा रहा है, कौन नहीं पढ़ाया जा रहा है, मगर मदरसा खोलने का बुनियादी मकसद क्या होता है? इंजीनियर डॉक्टर बनाना नहीं होता, वो मदरसा है। एक आलिम बनाना, उसको वो मुफ्ती बने, इमाम बने, उसका वो उसका मकसद वो होता है। मगर आप ये सर्वे क्यों करा रहे हैं बताइए? आपके सर्वे कराने का मकसद क्या है कि हरास करना मुसलमानों को, उन मदरसों को।
कुछ दिनों पहले आपने सोशल मीडिया पे एक फोटो पोस्ट किया था, आपका पुराना फोटो था, हाइड पार्क लंदन में, जीन्स पहने, शर्ट पहने, क्लीन शेव।
मैंने
हाँ आप ही का, हाँ आप ही का था,
मैंने अच्छा,
हाइड पार्क लंदन।
बड़ा स्मार्ट लग रहा था फोटो।
अभी नहीं लगते स्मार्ट।
नहीं अभी भी स्मार्ट हैं आप,
हाँ साहब,
आपको ये सर्टिफिकेट क्यों चाहिए?
मैंने कहा वो भी स्मार्ट फोटो।
नहीं मुझे नहीं चाहिए, हम पूछ रहे हैं।
फिर आप क्यों पूछ रहे हैं कि मैं सर्टिफिकेट हूं कि नहीं?
अरे भाई वो क्लीन शेव स्मार्ट बोल रहे हैं एक ही सांस में, तो हम ये कह रहे हैं कि भाई दाढ़ी तो देश के प्रधानमंत्री
नहीं तो पुराने फोटो
उनके दाढ़ी
को भी थी।
को स्मार्ट बोलने से मतलब ये नहीं
नहीं है इसलिए कह रहे हैं वो।
अच्छा, उनको नहीं है दाढ़ी,
होता ना कि अभी
हाँ
आपको भी नहीं है।
स्मार्ट नहीं है। हाँ,
हाँ, इसीलिए हम लोग कह रहे हैं ये।
अच्छा, तो आप स्मार्ट हम नहीं हैं।
आप अपने लिए पढ़ने के लिए बैरिस्ट्री करते हैं, लंदन जाते हैं, आपके परिवार अच्छे स्कूल भी चलाता है, एक्सेलेंस स्कूल चलाता है, लेकिन मदरसों के अंदर अगर पढ़ाई का स्टैंडर्डाइजेशन हो जाए, आप राजनीति करते हैं तो आप भेस भी बदलते हैं, आप जो है हिजाब की पैरवी भी करते हैं, स्कूलों के अंदर आप उस तालीम का के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन की बात करते हैं, लेकिन अगर स्टैंडर्डाइजेशन हो जाए, अगर सर्वे होता है, ठीक है कहाँ सर्वे होता है, लेकिन सर्वे से स्टैंडर्डाइजेशन हो जाए, इसकी मांग क्यों नहीं करते?
आप कर ही नहीं सकते ना, आप नहीं कर सकते।
नहीं क्यों नहीं कर सकते?
आप आर्टिकल 30 को पढ़ा करिए। अगर मैं मदरसे खोलता हूं, आर्टिकल 30 के तहत राइट टू एडमिनिस्टर मेरा राइट है।
लेकिन उससे जो पढ़ के निकलेगा ओवैसी साहब, वो भारत का नागरिक बनेगा।
सुनिए सुन सुनिए सुनिए सुनिए, भारत का नागरिक बनेगा ना।
भारत, भारत में, भारत का नागरिक है वो,
आप आप ये कहना चाह रहे हैं कि दारुल उलूम देवबंद से जिसने इस मुल्क की आज़ादी के लिए अपना खून पसीना बहाया, वो लोग वो लोग मुल्क के लिए काम नहीं किए। आ, आ, आपने आप ये कह रहे हैं कि नदवतुल उलेमा से जिन्होंने इस देश के लिए आज़ादी के लिए काम किया वो ताकतवर नहीं थे।
बिल्कुल मुल्क के लिए काम किया। दुनिया को जिस किस्म की तालीम चाहिए वैसी तालीम भारत के लिए नागरिकों को मिल सके, अगर उसके लिए बेहतर इंतजाम किए जा सकते हैं तो क्यों ना हो।
सुनिए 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 सु, तो आप आप देखिए, आप लोग के दिमाग में ये बात बैठी हुई है, उसको निकालिए कि मुसलमान बैकवर्ड है क्योंकि वो इस्लाम को फॉलो करता, मुसलमान मुसलमान बैकवर्ड इसलिए कि वो मदरसों में पढ़ता। चार फीसद मुसलमानों के बच्चे मदरसों में पढ़ते हैं। और क्यों पढ़ते हैं? थियोलॉजिकल इस्लामिक इल्म हासिल करने के लिए पढ़ते हैं। मैं आपको रोक रहा हूं मॉडर्न स्कूल्स खोलने के लिए, खोलिए। और कौन नहीं खोलता स्कूल? कुंडू कमेटी की रिपोर्ट पढ़ लीजिए। प्रोफेसर कुंडू ने 2014 अक्टूबर में नजमा हेपतुल्ला रिपोर्ट दी, आप स्कूल ही नहीं खोलते। मैं रोक रहा हूं आपको स्कूल खोलने के लिए, इंग्लिश मीडियम के खोलिए ना स्कूल, इंग्लिश मीडियम स्कूल खोलिए, आप स्कूल फीस का इंतजाम करिए। पार्लियामेंट में मैंने कई मरतबा कहा, मेरी स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट जब मैं मेंबर था, हमने कहा कि मोदी जी 2000 करोड़ एक्स्ट्रा दीजिए माइनॉरिटी मिनिस्ट्री को, ताकि स्कॉलरशिप डिमांड ड्रिवन हो जाए। 4% बच्चे मदरसों में पढ़ते हैं, आप बोलते हैं कि देश के लिए खतरा, देश के लिए मजबूत। अरे भाई, वो किस लिए पढ़ रहे हैं? इमाम बनने के लिए, मुझे गाइड करने के लिए। उसमें उसमें तकलीफ की बात है।
मुझे ये बताइए कि क्या भारत में दो संविधान हो सकते हैं? जहां कॉन्स्टिट्यूशन है जो हम लोगों ने रेटिफाई किया है, क्या इसमें शरीयत की कोई स्कोप है, कोई जगह है?
अच्छा, आपकी आपके शरीयत के माने क्या आपको बता दीजिए।
आप मुझे बताइए, शरीयत का मतलब इस्लामिक लॉ है कि नहीं है?
इसका इसका मतलब यह है कि इसका मतलब यह है कि आप जानते नहीं हैं।
आप बताइए। नहीं, आप बता, आपसे पूछ रही हूँ, आपसे पूछ रही हूँ, आपसे पूछ रही हूँ मैं, आप बताइए।
नहीं, आप जानते नहीं हैं, नहीं आ, आप जानते ही नहीं हैं। देखिए, फैमिली मैटर मैं बता रहा हूं, सुनिए अब आप। फैमिली मैटर्स में लॉ है, हम मानते हैं लॉ को, लॉ है ना, तो लॉ तो कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा हो गया। आप सुनिए नहीं मेरी बात, है ना, लॉ है ना, कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा हो गया, नहीं हुआ? मैं तो लॉ की बात कर रहा हूं ना, तो वही तो आपसे कह रहा हूं।
मैं भी लॉ की आपसे पूछ रही हूँ, आपसे यही सवाल पूछ रही हूँ, क्या बच्चों को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाना चाहिए कि शरीयत लॉ पढ़ाना चाहिए, इस्लामिक लॉ पढ़ाना चाहिए?
आ, आप इंडियन इंडियन सुनिए,
क्या इस देश में दो लॉ चल सकते हैं कि नहीं, ये बताइए।
बिल्कुल चल रहे हैं। मुस्लिम मैरिज एक्ट रिकॉग्नाइज्ड है, कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है, है ना। आपने ट्रिपल तलाक को बैन किया, दूसरों को बैन नहीं किया क्योंकि लॉ है उसका। आप बोलिए देश में दो कानून, अब आपका जवाब दे रहा हूं, अब आप रुक जाइए। सीआरपीसी में आईपीसी अमेंडमेंट्स नहीं होते हैं। राजा राम मोहन राय कहां पढ़े थे? मदरसे में पढ़े थे। आपकी इत्तला के लिए, आपके इल्म इजाफे के लिए कह रहा हूं, राजा राम मोहन राय मदरसे में पढ़े थे। अल्लामा फजल खैराबादी जो काला पानी की सज़ा में मर गए, इंतकाल हो गया, मदरसे में पढ़े। मौलाना महमूदुल हसन माल्टा की जेल में तीन साल थे, मदरसे में पढ़े। हुसैन अहमद मदनी देश के फिर मदरसे में पढ़े। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ऐसे कई लोगों के नाम गिना सकता हूं मैं आपको। आप अपने दिमाग से इस बात को निकाल दीजिए कि मदरसे में पढ़ने वाला वो बैकवर्ड होता नहीं होता है। बैकवर्ड इसलिए होता है क्योंकि सरकारें इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्ट होती हैं। आप स्कूल खोलिए ना, मॉडर्न स्कूल खोलिए, कौन रोक रहा है आपको?
देखिए, पर इसमें अगर आप देखें मदरसा स्कूल है, पर स्कूल के दो थॉट्स हैं ना, एक तो देवबंद और नदवा वाली बात होती है, दूसरा कहते हैं कि भाई आप अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, जामिया है, वहाँ पढ़ाइए।
हाँ
ये दो अलग हैं, तो इसमें आप किस तरफ खड़े होते हैं या आप चाहते हैं कि दोनों होनी चाहिए?
बिल्कुल दोनों होने चाहिए कि बुरी बात क्या है?
दारुल उलूम देवबंद है, नदवतुल उलमा है, जामिया अशरफिया है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, सब है, क्यों नहीं है भाई? आप अगर आप मेरे को बोलेंगे नहीं यही पढ़ना ये मत पढ़ो, क्यों नहीं? जो, जो जिसको जो पढ़ना है पढ़ेगा वो। मगर आपके दिमाग में ये बात बैठी हुई है, नहीं नहीं आपसे नहीं सबसे कह रहा हूं कि भाई इस्लाम की वजह से बैकवर्ड होता है मदरसे, भाई मद, उस वो बात नहीं है।
मेरे दिमाग में कोई बात नहीं बैठी।
मैं ये पूछ रहा हूं कि पिछले आठ साल में देश के प्रधानमंत्री ने कितने स्कूल्स खोले? अच्छा वो स्कूल छोड़ दीजिए, आप 2000 करोड़ दीजिए, डिमांड ड्रिवन करिए स्कॉलरशिप को। आपको मालूम सर हर साल जो माइनॉरिटी की तीन स्कॉलरशिप है, pre matric, post matric, merit cum means, एक करोड़ मुसलमान बच्चे स्कॉलरशिप से महरूम होते हैं। इतना जज्बा है पढ़ने के लिए। ये स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट मेंबर था मैं, आप देते नहीं हैं, आप आप दीजिए ना, फिर देखिए क्या होता है।
असम के मुख्यमंत्री हैं, वो मदरसों पे क्या कह रहे हैं वो सुन लीजिए।
समाज में धार्मिक परंपरा रक्षा करने के लिए बहुत इंस्टीट्यूशन होता है, लेकिन जब वो धार्मिक परंपरा रक्षा करने का नाम में अगर कोई अलकायदा का ऑफिस मदरसा को बना देता है तो उनको आप मदरसा बोलेगा कि अलकायदा का ऑफिस बोलेगा? तो मेरा हिसाब से मैंने मदरसा नहीं तोड़ा हूं, मैंने अलकायदा का कार्यालय को तोड़ा।
अरे चीन को भिजा दीजिए, इसको यहाँ भिजा दीजिए, लद्दाख को, इनको जाके चीन को तोड़ के आइए। एक हज़ार स्क्वायर में चीन कब्जा करके बैठे हैं, सरकार बैठी है, बड़ी बड़ी बात कर रहे हैं। और एक बात सुनिए, अगर कोई मदरसे से छोड़ दिया, अब आपको डायरेक्ट बोलता हूँ, एबीपी के इस न्यूज़ चैनल में इतना बड़ा आपका ऑर्गेनाइज, अगर कोई पकड़ा जाता है कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के लिए, मैं आके स्टूडियो तोड़ दूं, तोड़ दूं स्टूडियो को पूरा मैं? आप बोलिए, खुदा ना खास्ता अगर कोई आपका एक एम्प्लॉय पकड़ा जाता है, स्टूडियो तोड़ दें आके हम। ये वही कह रहे हैं। बोजाई गांव में एग्जाम्पल दे रहा हूं, नोटिस है मेरे पास फोन में, आप सिर्फ 12 घंटे का टाइम देते हैं, सुबह डेढ़ बजे 260 बच्चों को निकालकर गांव वाले अपने घर में रखते हैं। तीन साल से मदरसा है भाई। आप जो जिस शख्स को आप कह रहे हैं कि अलकायदा का है, बराबर पकड़िए, सजा दिलवाइए, मगर मदरसे को क्यों तोड़ेंगे आप? वो तो एम्प्लॉय है, आप पूरे मदरसे को तोड़ दिए हैं। अच्छा, दो दिन पहले आप एनआईए रेड किया है आसाम में कई जगहों पर, चलिए तोड़िए उनके, उनके घर तोड़िए आप, नहीं तोड़ते आप। आप बुलडोजर की जो पॉलिटिक्स भाजपा कर रही है वो रूल ऑफ लॉ को कमजोर कर रही है। बुलडोजर से देश चलेगा, संविधान से चलेगा? और आप कौन होते भाई? आपके गुवाहाटी हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बन चुके हैं आप, कि तय कर दिए कि सजा हो, अच्छा उसको सजा भी अगर होगी तो मदरसे को सजा होगी क्या? और ये वो पार्टी बात कर रही है जिसका एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के ऊपर टेररिस्ट चार्जेस हैं, पार्लियामेंट में बैठती है वो, तो इनको तो जेब भी नहीं देता ये बात, इस तरह की बात करें।
पिछले दिनों हैदराबाद में काफी हंगामा हुआ, हमने देखा, एक विधायक गिरफ्तार भी हुए।
किसके थे वो, कौन सी पार्टी के थे?
हाँ, ये आप उचक के पूछेंगे मुझे मालूम था, और ये आप आपने अच्छा,
अरे वो डर रहे क्यों आप? आप पार्टी का नाम नहीं डर क्यों रहे हैं? आपका नाम तो Dibang है ना, दबंग तरीके से बोलिए पार्टी का नाम आप बोलिए।
मुझे मुझे अच्छा लगा कि आप इस तेवर में हैं, क्योंकि आप सब
नहीं, हमेशा हम इसी तेवर में रहते हैं। आपके तेवर क्यों बदल गए? पार्टी का नाम नहीं डर रहे हैं आप? नाम लीजिए, कौन सी पार्टी के थे वो या हैं?
तो आप मुझे सिखाना चाह रहे हैं कि सवाल कैसे पूछा जाए।
ना ना आपको सिखाएंगे, आपको, आप तो मेरे वालिद मरहूम का इंटरव्यू लिए हैं, आपको सिखाएंगे, क्या बात कर रहे हैं?
मैंने तो सवाल जी जी बिल्कुल, मैंने उनका इंटरव्यू लिया और मेरे दिल में उनके लिए बहुत जगह है, जिस तरह से वो बात करते थे।
नहीं बिल्कुल हम नहीं सिखा सकते आपको। मैं, मैं आपका सलाम करता हूं, मैं आप सिखाने के लिए नहीं कह रहा हूं सर।
तो आप पूरा सवाल तो सुन लीजिए, मैंने तो सवाल शुरू भी नहीं किया,
जी जी नहीं, पार्टी का नहीं नहीं, आ, जवाब देने के लिए पार्टी का नाम अगर आप बोल दिए तो जवाब अच्छी तरीके से आएगा।
मैंने सवाल शुरू भी नहीं किया। आप चाह रहे हैं कि बिल्कुल पहले नाम लीजिए पार्टी का, फिर उस शख्स का नाम लीजिए, आप सवाल तो सुन लीजिए।
अच्छा चलिए, आपका सवाल मुकम्मल के लिए शायद सवाल ख़त्म होने तक शायद पार्टी का नाम ले लेंगे आप।
जी बिल्कुल लेंगे, और मतलब सवाल का एक तरीका पूछने का, इतनी बेचैनी क्यों है?
जी जी चलिए जी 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 बिस्मिल्लाह। बेचैनी नहीं सर, आपके ऑफिस में बैठा हूं सर, मैं कहाँ जा, मेरे घर में तो नहीं बैठा हूं ना बेचैन होने को, आपके दफ्तर में बैठा हूं, आपके सामने बैठा हूं, कहाँ बेचैन हो रहे हैं हम?
आप टी राजा सिंह का नाम चाहते हैं जो बीजेपी के हैं, मैं आपसे दूसरा नाम देना चाह रहा हूं, मैं उस नाम पर मैं आता जरूर।
हाँ आइए आइए, आप वो मुकम्मल नहीं होगा, बिल्कुल पूछिए आप।
जो दूसरा नाम है उसके खिलाफ आपने कोई कार्रवाई की? वो दूसरा नाम आप बताइए मुझे, उनके पार्टी बताइए, कॉरपोरेटर साहब के जो नारा लगाया वो नारा बताइए।
वो भी नाम बोल, बोल दीजिए आप, आप नाम बोल दीजिए। हाँ अब आप सुन लीजिए, उनके खिलाफ केस बुक हुआ नहीं, नहीं आ, आप बोल दीजिए, आप नाम बोल, अरे मैं तो कह रहा हूं नाम बोलिए आप।
ये नाम आप उनसे नहीं चाहते हैं, ये आप बताएंगे खुद। आपने कहा सुन लीजिए, आप नहीं, आप चलिए, आप चलिए, आप आप बोलिए ना, आपकी पार्टी के हैं,
अरे मैं, अरे आप सवाल आपको, मेरे पार्टी के बहुत से लोग हैं, आप नाम बोलिए।
आप नहीं जानते हैं,
अरे नाम तो बोलिए आप, चलिए नाम बोलिए।
आप बोलिए, जवाब दीजिए।
तो उनके खिलाफ केस रजिस्टर हुआ है, सेक्शन 41 की उनको नोटिस मिली है, उन्होंने उसका जवाब दिया है और हमारी पार्टी भी उनके खिलाफ एक्शन लेगी, फिक्र मत करिए, बराबर लेगी इंशाल्लाह। सख्ती से कहूँ मैं, मैं आज भी कह रहा हूँ कि जो नारे लग रहे हैं सरतन से जुदा, वो भारत के संविधान के खिलाफ है और किसी को इख्तियार नहीं है किसी को जान से मारने का, बिल्कुल इख्तियार नहीं किसी को। बल्कि जो ये नारे लगा रहे हैं वो तो एक्सट्रीमिज्म रेडिकलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, उनको रोकने की ज़रूरत है। मैं उस नारे की मजम्मत करता हूं और करता रहूंगा, वो नारा गलत है वो।
नाम का इंतजार कर रहा हूं मैं, आप नाम लेंगे कि नहीं?
नहीं ना, आप बोलिए सर नाम, मैं, मैं आपसे नाम मैं सुनना चाह रहा हूँ। आप, आपके पास कार्ड्स हैं, मेरे पास कार्ड नहीं है कुछ भी।
इसीलिए आपको नाम ही नहीं याद है आपने कॉर्पोरेटर का।
नहीं, आप नाम तो नहीं, नहीं,
मतलब ये तो कमाल की बात हो गई कि आपको मतलब बीजेपी वाले का नाम आपको याद है, अपने कॉर्पोरेटर का आप नाम भूल गए हैं। अगर आप नाम भूल गए तो मैं छोड़ देता हूं,
इसीलिए याद, इस, इस, इसीलिए याद रहता है बीजेपी का, क्योंकि हम बीजेपी के खिलाफ है और खिलाफ रहेंगे। अब आप तायीद करना चाह रहे हैं तो गलत बात है, खिलाफ है, खिलाफ रहेंगे, बोलते रहेंगे।
पर आपके कॉर्पोरेटर अगर कोई इस तरह की हरकत करते हैं, शर्मनाक बात करते हैं, गलत बात करते हैं, तो आपको नेशनल टेलीविजन पर उसका नाम जरूर लेना चाहिए और कहना चाहिए कि आपने गलत किया।
जिन्हों, जिन्हों बिल्कुल गलत, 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 गलत कहा है। नहीं गलत, देखिए आप नाम ले लीजिए, आप नाम लीजिए ना, आप नाम लीजिए, मैं बोलूँगा, नाम लीजिए, आपके नहीं, आपके कार्ड्स में लिख के लाए होंगे आप। इतनी देर से आप माशाल्लाह से मेहनत किए हैं, हम देखे आपके ऑफिस में,
लोग देख रहे हैं कि कैसे आप अपने आदमी का, जिसने इतनी शर्मनाक बात की, जिस पर, जिस पर सजा होनी चाहिए, आप उसका नाम लेने को नहीं तैयार हैं।
कोई नहीं, कोई, कोई दिफा नहीं कर रहे हैं, को, कोई दिफा, कोई दिफा नहीं कर रहे हैं। जो बात गलत है गलत बोलेंगे तो गलत है वो।
पर हम उसका नाम नहीं लेंगे।
जिस, सुनिए और एक बात सुनिए, जिस वक्त नुपुर शर्मा ने अनाप शनाप बका प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, हैदराबाद में एक शख्स ने उनके बारे में इस तरह की बात की थी, उस पर केस बुक हुआ है। आप कमिश्नर पुलिस के पूछिए, एक महीना जेल में था वो। हम बराबर कानून बीच में आने, कानून के बीच में नहीं आने देंगे, हम नहीं आएंगे बीच में, कानून अपना काम करेगा, देखेंगे आप।
नाम नहीं लिया आपने अभी तक, आप, आपने नूपुर शर्मा तक का नाम ले लिया।
आप लीजिए सर, इसका मतलब नाम ही नहीं है आपका ने, आप नाम ले लीजिए।
चलिए मान लीजिए मेरे पास नाम नहीं है, नाम अब तो ले लीजिए।
मैं नहीं कहने दूंगा नाम, बात को मान रहा हूं कि नारे लगाए गए, उसमें हमारा कॉर्पोरेटर था, उनके खिलाफ केस बुक हुआ है, हम कानून के बीच में नहीं आएंगे, पार्टी एक्शन लेगी इंशाल्लाह।
और पार्टी का मामला इतना सेंसिटिव है कि मैं उसका नाम लेके क्यों उसका बदनामी करूं नेशनल चैनल पर, मैं उसका नाम नहीं लूंगा।
अरे क्यों आप, अरे सर, सर इज्जत और नाम आपसे नहीं मिलता मुझे, मैं तो कह दिया हूं कि कहा है।
अब ये भूल गए, इनको याद नहीं है तो मैं क्यों नाम लूं? नहीं, मुझे जफर खान का नाम मालूम नहीं है, मैं तो आप ही से पूछ रहा हूं।
चलिए अब आपको मालूम हो गया, आपको मालूम हो गया, सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा आपने।
क्यों आप इतना बचाव कर रहे हैं जफर खान का?
नहीं बिल्कुल नहीं कर रहे।
आप नाम तक लेने को तैयार नहीं है।
अरे आप लेंगे नाम तो बोलूंगा ना मैं,
और दुनिया देख चुकी है कि आप कैसे बचाव कर रहे थे कि नहीं जफर खान का नाम नहीं लूंगा, इन्हीं से बुलवाऊंगा।
बिल्कुल नहीं, आपके मुंह से निकल गया, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है।
दूसरी बात मैं ये कह रहा हूं कि जो नारे इस तरह के लगते हैं, जब आपके कॉरपोरेटर इतने ऐसे नारे लगाने की हिम्मत करते हैं, आप कभी आईने में देखते हैं कि आपका उसमें क्या रोल है?
हम्म,
आप खुले मैदान में मुंडी कुचल दो, हरामी जैसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं अपने भाषणों में। अगर मेरा नेता इस तरह की बात करेगा इतनी तलखी से,
मुंडी कुचल दो, मुंडी कुचल दो,
आपकी ये आपने अपने भाषण में कहा हुआ है, आप चाहेंगे तो मैं टेप आपको, आपको सुनवा दूंगा।
कहाँ पे? हाँ करा, करा, कराइए, दिखाइए, दिखाइए।
आपने ये कहा हुआ है।
अच्छा
और पिछला, अगर आप पिछला देखेंगे, हमारी ये तीसरी मुलाकात है प्रेस कॉन्फ्रेंस में, पहली जो हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें ये बाइट चली हुई है आपकी, आपने सुनी हुई है वो।
हाँ आज फिर चला दीजिए।
जब आप इस तरह की भाषा इस्तेमाल करते हैं तो आपके जो फॉलोअर्स हैं, जो आपके वोटर्स हैं, उनमें इस तरह का भाव आता है, एक एग्रेशन भरा जाता है।
अच्छा अच्छा,
आप इसको खुद को कितना जिम्मेदार मानते हैं इसके लिए?
नहीं, धर्म संसद मैं ही कराया। धर्म संसद मेरी वजह से हुआ, जहां पर महिलाओं का रेप करने की बात हुई थी, जहां पर मुस्लिम महिलाओं की बोली लगाई गई। मैंने कहा धर्म संसद हमने ही कराया था। उनको सिक्योरिटी हमने ही फराहम की पूरे लोगों के साथ। पीलू खान, रकबर खान की मौत का जिम्मेदार ओवैसी है, बोल दीजिए आप। और फिर अखलाक को जिन्होंने मारा, एक एक्यूज की मौत हुई तो मंत्री जाकर फूल नहीं चढ़ाए, मैं ही चलाया फूल। झारखंड में जो बीजेपी के विधायक कन्विक्टेड लोग थे उनको हाईकोर्ट से बेल हुई तो फूल माला से उनका इस्तकबाल हुआ, हमने किया।
मैं ये कह रहा हूं कि चलो धर्म संसद हो गई, बीजेपी नहीं नहीं हो रही है, धर्म संसद हो रही है, बीजेपी लगातार पोलराइजेशन कर रही है, बीजेपी के नेता बहुत सारी ऐसी बातें कर रहे हैं जो असंवैधानिक है, इस देश की तासीर को खत्म कर रहे हैं, देश को तोड़ रहे हैं।
हो गई नहीं, हो रही है अभी भी, हो रही है अभी।
एग्रीड। इसका जवाब दूसरी तरफ से एग्रेशन से तो नहीं होना चाहिए ना।
जब चुनाव होते हैं ना तो उस वक्त तो इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट होता है, बहुत सख्त कानून होता है। उत्तर प्रदेश में मैंने करीब 200 सभाएं की। एक नोटिस बता दीजिए मेरे को आप, मुझे मिली जो मिली, एक नोटिस बता दीजिए। हालिया बात कर रहा हूं मैं तो आपको। 200 सभाएं हुई मेरी, नतीजा नहीं निकला अलग बात है, कोई नोटिस ही नहीं है हमको।
बात
तो अब ये, यही तो हम कह रहे हैं, आप इस बात को समझिए कि अगर मैं सच्चाई को बयान कर रहा हूं तो आपकी कंफर्मिटी के लिए क्यों बोलूंगा मैं?
नहीं नहीं, सवाल वो नहीं है। सवाल मेरा फिर उसमें मैं नोटिस लीगल इलीगल पे नहीं आ रहा हूं।
नहीं, अरे भाई, आपके सवाल नहीं, उसका उसका पैमाना क्या होगा?
तो फिर एक बात और सुन लीजिए, जिसको आतंकवादी जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट आपने बताया है, आपने बताया ना कि
मैं ये नहीं नहीं,
उन पर चार्जेस हैं, मैंने कहा चार्जेस हैं, चार्जेस हैं,
अभी नहीं चार्जेस है ना, हाँ चार्जेस है ना, हाँ चार्जेस तभी प्रूव नहीं हुए ना कोर्ट में, जैसे आपके भाई छूट गए वैसे वो भी छूट जाएगी, तो बिल्कुल वो बिल्कुल छूट सकती है।
है ना। हो सकता है बिल्कुल छूटेंगे, हो सकता है, क्या मालूम, एक के बाद एक के बाद एक के एक के बाद एक पूरे विटनेस हॉस्टाइल हो रहे हैं।
तो अभी उनका जिक्र करने का जरूरत भी नहीं है, अब बिल्कुल हो रहे हैं।
ये तलखी कुछ कम होगी कि ये ऐसे ही रहेगी?
किसकी तलखी? आप में, हमने?
आप नहीं, जो आप बोलते हैं उसमें जो तलखी है वो कुछ कम होगी?
हाँ जी, सच्चाई को तो बयान करना है ना।
नहीं, मैं आपके भाषणों की बात कर रहा हूं, यहां नहीं, यहां तो आप जो मर्जी बोलिए।
नहीं नहीं, अगर नहीं नहीं, जो अब जो बाहर बोलते हैं यहां भी बोलते हैं।
मैं बोल रहा हूं कि आप जो आप जो मैदान में बोलते हैं, लोगों के सामने बोलते हैं, उसमें
नहीं, जो सुनिए, देखिए देखिए सर, एक बात, एक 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 बात सुनिए, जो मैदान में बोलते हैं ना तो आपको बोलना पड़ेगा। जब दूसरे नहीं बोल सकते हैं तो मैं क्या करूं? आप मुझे, आप उनसे मोहब्बत करिए जो नहीं बोल सकते हैं।
जो नहीं बोल सकते तो हम आप हम हम पे क्यों गुस्सा निकाल रहे हो उनका हम पे? जो जिंदगी में अब तक अख्तर उनका 10 बार लॉन्च हो चुका है, जो नहीं बोल सकते नहीं बोल सकते, हम क्या करेंगे? हम क्या करेंगे उनके बारे में? हम, हम मैं जिम्मेदार हूं क्या उनका?
यही मैं बोल रहा हूं ना कि आप इस तरह की तलखी जब रखेंगे तब आपके जो फॉलोअर्स हैं वो इस तरह के नारे लगा सकते हैं, क्योंकि जब वो ये सुनते, जब इतना जोश आता है, गर्मी आप इतनी करेंगे, जब भी गर्मी करेंगे तो एक मिनट सुन लीजिए, जब गर्म करेंगे तो दूध उफन के बाहर गिरता है,
तलखी क्या है? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए बिल्कुल नहीं, सुनिए एक बात, ए, एक बात सुनिए, एक बात सुनिए, नहीं नुपुर, नुपुर शर्मा, सुनिए, नुपुर, नु, नुपुर शर्मा, नुपुर शर्मा एक इंग्लिश चैनल पर बोली, उससे पहले उसने एक हिंदी चैनल पर वही बात बोली। किसकी वजह से बोली वो? मैं ये कह रहा हूं कि भाजपा की ऑफिशियल पॉलिसी है इस्लाम और प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बोलते रहो। उस वक्त भी मैंने आपके चैनल पर आकर आकर कहा था, मैंने कहा रुकने वाला नहीं है वो, और हुआ हैदराबाद में वैसे हुआ, फिर होगा देखना आप, फिर होगा देखना आप। ये ऑफिशियल पॉलिसी बन चुकी है भाजपा की, असल वो पॉलिसी वो है उनकी।
तो तलखी से तलखी मिटेगी आपको लगता है?
तलखी से तलखी नहीं मिटेगी। तलखी कौन पैदा कर रहा है? ये तलखी भी नहीं है, ये तो सरासर आप एक 20 करोड़ मुसलमानों को तकलीफ देने की पूरी कोशिश कर रहे हैं आप। क्या वजह थी नुपुर शर्मा को बोलने की? क्या वजह थी ये भाजपा के विधायक को बोलने की हैदराबाद में? कुछ नहीं, क्योंकि हैदराबाद में अब गणेश का त्यौहार आ, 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 आ रहा था, आ, अब चल रहा है, फिर अब आइंदा महीने रबी अव्वल का महीना आएगा, पूरा उसको सामने रख करके अगर बाई इलेक्शन है जहां पर भाजपा कोशिश कर रही है, कौन कर रहा है सर ये?
पर मैं आपसे कह रहा हूं कि अगर आप इस तरह की बातें करते हैं तो आपको नूपुर शर्मा के खिलाफ कानून अपनी कार्रवाई करेगा, ज़रूर करना चाहिए।
क्या किया कार्रवाई?
कान सर सवाल तो आप, आप तो आज मतलब बोलने भी नहीं देना चाहते मुझे।
कार्रवाई अने नहीं सर, मैं तो आपको रोक नहीं रहा हूं, मैं आपका मेहमान हूं, तो मेरी बात तो सुन लीजिए।
मैं कह रहा हूं कि
क्या कार्रवाई हो रही है?
मैं कह रहा हूं कि जो भी कार्रवाई है न्याय संगत वो ज़रूर होनी चाहिए, सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। पर आप इसमें एक आप देखते हैं कि कन्हैया लाल मारे गए दर्जी, एक उमेश कोहली की मौत हो गई, ये जो हत्याएं हो रही हैं, हिंसा हो रही है, उस पर भी आपको उतनी ही कड़ाई से, तलखी से बोलना चाहिए, उसके खिलाफ भी बोलना चाहिए।
ये ये ये, ये गलत, ये गलत बात है, बिल्कुल गलत बात कह रहे हैं आप।
बताइए।
कन्हैया लाल की हत्या जब हुई, मैंने उसका खुलेआम कंडेमनेशन किया विदाउट इफ्स एंड बट्स।
हाँ,
मैंने यहां तक कहा कि जिन्होंने इस तरह की हरकत की वो हैवान है, माने बुजदिल भी नहीं, हैवान है भाई। तुम गए उसके पास टेलर का नाप लेने के लिए और तुमने गफलत में रखकर उसको मारा, उससे उससे पहले उससे कॉम्प्रोमाइज हो चुका था। और राजस्थान की अगर सरकार सही एक्शन ले लेती तो कन्हैया लाल की मौत नहीं होती। उसका ओपन कंडेमनेशन किया हूं, बिल्कुल गलत है वो, सवाल ही पैदा नहीं होता उसका उसका जस्टिफाई करने का।
मैं आपसे ये कह रहा हूं कि एक तरीके से आप और बीजेपी मदरसे वाला जो मुद्दा है उसमें मिले हुए नजर आते हैं। जब भड़काने वाली बात इस तरह की बीजेपी करती है तो आप बीजेपी क्या करती है कि जो बड़े मुद्दे हैं, जो ज़रूरी मुद्दे हैं, उन पर बात ही नहीं होती है।
हम्म,
जब इस तरह की बातें होती हैं आपको एक मौका मिलता है अपनी बात को रखने का, चीज़ों को अपने नज़रिए से दिखाने का दुनिया को। एक ही सिक्के के दो पहलू हैं ना।
अच्छा, तो मदरसे, मदरसा जो है वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है मुसलमानों के लिए, और उसके बारे में अगर कोई गलती करेगा, सर्वे के नाम पर हरासमेंट करना चाहेगा फ्यूचर में, तो हम ना बोलें, ना बोलें, हम बिल्कुल बोलेंगे, बराबर बोलेंगे, उसमें बुरी बात क्या है? दूसरी पार्टी अगर नहीं बोलती तो मैं क्या करूं? और जब यही दूसरी पार्टी जो सेकुलर पार्टी अपने आप को कहते हैं, जब वोट लेने आएगा तो दौड़े दौड़े जाएंगे उन मदरसों के पास और सर पे टोपी भी पहन लेंगे, उन मौलाना के हाथ भी चूम लेंगे। यही तो फर्क हम महसूस करा रहे हैं, देश देख रहा है ये भी इन चीज़ों को।
आप इस चीज़ पे जोर क्यों नहीं देखते कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन हमें सेटअप करने हैं, रिलीजियस इंस्टीट्यूशन नहीं। हमारा संविधान हमें सहायता करता है कि हम मुसलमान बच्चों को पढ़ाएं लिखाएं, डॉक्टर इंजीनियर साइंटिस्ट बनाएं, हमें एड भी मिलती है सरकारों से। लेकिन आज वही मदरसे मजहब को इस्तेमाल करके मानसिक गुलाम बनाने के अड्डे बनते चले जा रहे हैं। आपने बोला इंशाल्लाह एक दिन मुसलमान बच्ची प्रधानमंत्री बनेगी, लेकिन हैदराबाद में अरब से शेख आके अस्सी अस्सी सत्तर सत्तर अस्सी साल के शेख आके बारह बारह साल की बच्चियों के साथ निकाह करते हैं शरिया के नाम पर, पॉक्सो एक्ट का वायलेशन करते हैं, रेप करते हैं, और आप यूनिफॉर्म सिविल कोड के भी खिलाफ बोलते हैं। आप क्यों नहीं चाहते कि मुसलमान बच्चे का कानून या मुसलमान की शिक्षा व्यवस्था या मुश-, मुसलमान की न्याय प्रणाली 130-35 करोड़ भारतीयों जैसी हो? आपने कन्हैया लाल के ग्रूसम मर्डर को, लिंचिंग को कंडेम किया, उसका मैं स्वागत करती हूँ, लेकिन ये आतंकवादी रातों रात नहीं बन जाते ओवैसी साहब। मुसलमान बच्चे को पहले अलगाववादी बनाया जाता है, तुम्हारा पहनना ओढ़ना खाना पीना कानून जुडिशरी शिक्षा सब अलग है। जब वो सेपरेटिस्ट बन जाता है तब कुछ नेता उसको इस्तेमाल कर लेते हैं मुसलमान लीडर बनने के लिए, और कुछ आतंकवादी संगठन इस्तेमाल कर रहे थे उनको टेररिस्ट बनाने के लिए। तो आप उस अलगाववाद को पोषण क्यों देते हैं?
गुनाह इंसान जब करता है ना, तो अगर आप उसको मजहब के चश्मे से देखेंगे तो फिर आप वो चश्मा उतारना पड़ेगा आपको। राजीव गांधी को मारने वाला कौन, इंदिरा गांधी को मारने वाला कौन, और गांधी को मारने वाला कौन? कौन है वो? वो कौन से मदरसे से पढ़ कर आए थे? नंबर वन। दूसरी बात, अगर मैं ये कह रहा हूं कि एक मुस्लिम बच्ची इस देश की प्रधानमंत्री बनेगी तो बुरी बात क्या हिजाब पहनने वाली? मैडम मुझे ये बताइए, जब लॉ कमीशन ने यह कह दिया कि भारत को यूनिफॉर्म सिविल कोड की जरूरत नहीं है, उन्होंने अपनी रिपोर्ट में कहा है, तो जब लैंग्वेज में यूनिफॉर्मिटी नहीं है खाने में यूनिफॉर्मिटी नहीं है, रिलीजन में यूनिफॉर्मिटी नहीं है, तो आप यूसीसी की बात कर रहे हैं। यूसीसी की अगर आप बात कर रहे हैं मैडम, तो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के टैक्स रिबेट आपको मिलते, मुझे क्यों नहीं मिलेंगे? क्या वो राइट टू इक्वालिटी का खिलाफ नहीं है? यूनिफॉर्म सिविल कोड की आप बात कर रहे हैं, भाई कौन सा दयाभागा स्कूल ऑफ थॉट होगा या मिताक्षरा स्कूल ऑफ थॉट होगा, कौन सा स्कूल ऑफ थॉट होगा बताइए? गोवा में आप मिसाल देते हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड की, गोवा में आप जाकर पढ़ लीजिए, अगर कोई हिंदू शादी करता है और उसकी वाइफ 25 साल या 30 साल के दरमियान में होती है, उनको बेटा नहीं होता है तो दूसरी शादी कर सकते हैं। आप कौन से यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात कर रहे हैं? मैं आपको ये कह रहा हूं कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स फंडामेंटल राइट को नहीं छीन सकते, और मुझे फंडामेंटल राइट मिलता है आर्टिकल 29 में, मेरा कल्चर है।
आप जिस शिद्दत के साथ मुसलमानों के मुद्दे उठाते हैं और लगातार आप मुसलमानों के मुद्दों पर जोर देते हैं और चुनाव में भी जब जाते हैं, जो भाषण आपके होते हैं, तो आपकी कोशिश ये होती है कि मुसलमान एकजुट होकर के आपका समर्थन करें। तो कहीं आपको पर इसीलिए आरोप लगता है कि आप लगभग वही भाषा बोलते हैं जो कभी मोहम्मद अली जिन्ना बोलते थे। तो इस आरोप के बारे में आपका क्या कहना है? आप अगर मुसलमान मुसलमान कहेंगे और नहीं, मुझे सवाल पूरा कर लीजिए, मैं एक मिनट, एक मैं पूरा कर लूँ, नहीं मुझे सवाल एक लाइन मुझे
सुनिए सुनिए सुनिए, मैं नहीं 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 मैं नहीं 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 सर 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 एक बार एक बार सुनिए, नहीं नहीं देखिए, मैं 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 आपको गोडसे गोडसे का साथी कह दूं, आपको कोई राइट नहीं है मुझे जिन्ना से जोड़ने का, नहीं आपको कोई राइट नहीं है।
नहीं नहीं मुझे मैं गोडसे भी आ रहा हूँ, नहीं नहीं मैं जिन्ना नहीं कह रहा हूँ आपको, मैं मेरी बात तो मेरी बात तो सुन लीजिए,
आई मैं स्ट्रांग ऑब्जेक्शन लेता हूं इस बात को। मैं एक भारत के संविधान पर ओथ लिया हूं पार्लियामेंट में, सुनिए, आपको ये कोई राइट नहीं, नहीं सर माफ करना, मैं नहीं, जबान आप क्या बोल रहे हैं, आप आप बोलना क्या चाह रहे हैं,
मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, मैं आपको जिन्ना नहीं कह रहा हूँ, मेरी बात सुन लीजिए प्लीज। मैं नहीं नहीं मैं वही तो, अरे सुन तो लीजिए भाई, आप आप सुन तो लीजिए,
गलत बात है आपकी। एक शख्स जो एक शख्स जो चार मर्तबा का एमपी है, दो म, नहीं आप आपको जेब नहीं देता कि आप जिन्ना के सुई मुझे जोड़ दें।
अरे अरे आप सुन तो लीजिए, नहीं नहीं मैं मैंने आपको मैंने आपको जिन्ना नहीं कहा, सुन तो लीजिए।
आपने कहा उस बात को, इन आप इंप्यूट कर रहे हैं, आप इंप्यूट कर रहे हैं वो बात को कहकर।
नहीं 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 आप आप रिकॉर्ड नहीं नहीं आप सुन तो लीजिए, सवाल सवाल तो सुन लीजिए, यही तो मैं कह रहा हूँ, सवाल तो सुन लीजिए महाराज। आप, आप मैं,
सर मैं सवाल सुनने तैयार हूं, मगर अगर आप मुझे जिन्ना
मैंने आपको जिन्ना नहीं कहा, सुन लीजिए आप, मैं क्या कह रहा हूँ, मेरा एक बार सुन तो लीजिए मेरी बात।
जिन्ना की जबान क्या मतलब,
मैं मैंने क्या कहा, आरोप है कि इस, मैं आरोप नहीं लगा रहा हूँ, आरोप वो लोग लगाते हैं जो जिनको आप गोडसे की बात कर रहे हैं, जो गोडसे की बात करते हैं वो आप पर, आपकी भाषा पर जिन्ना का आरोप लगाते हैं। मैं खाली ये पूछ रहा हूं कि आपका इसके बारे में क्या कहना है।
क्या कहेंगे उन बारे में? उनको उनका दिमाग का इलाज कराना चाहिए। भाई जिन्ना ने अगर भारत को तोड़ा है, ये क्यों नहीं बोलते कि उस वक्त कितने मुसलमानों को वोट डालने का राइट था, कितने मुसलमानों को वोट डालने का राइट? खाली जो नवाबजादे थे, जिनके पास जमीन थी, जो इनकम टैक्स अदा करते थे, कितने लोगों ने वोट दिया बिहार में? आठ परसेंट लोगों ने भी वोट नहीं दिया, एट परसेंट करीब। तो मुसलमानों पे कहां का आरोप? क्या कांग्रेस के इजलास में जीबी पंत ने मूव नहीं किया था इस देश को विभाजन का, और उस सेकंड मौलाना अबुल कलाम आजाद ने नहीं किया था?
हम कहां जिम्मेदार है इस देश के विभाजन के? हम तो हरगिज नहीं जिम्मेदार। अगर पूरे मुसलमानों को वोट डालने का राइट होता तो बताते फिर आपको, मगर ये बता जाते मुसलमान जिन्ना का साथ दिए। अरे भाई कहां मुसलमान, वो मुसलमान साथ दिए जो इलीट अपर अपर क्लास जो थे।
भारत जोड़ो यात्रा राहुल गांधी शुरू कर रहे हैं, पॉलिटिकल नहीं है। आपको क्या किसी न्योते का इंतजार है कि न्योता मिलता तब जाते क्या, या फिर यूं ही आपको जुड़ना चाहिए?
क्यों, किससे?
आ, कि भारत जोड़ो यात्रा जैसे जो न, कोई पॉलिटिकल यात्रा नहीं है, देश को जोड़ने की पहल हो रही है।
एक बात सुनिए, मेरे को समझ में नहीं आता ये बात कि आपके दो सौ सांसद थे, आप चालीस पे आ गए, कौन जिम्मेदार है भैया उसका? मैं जिम्मेदार हूं। चुनाव हुआ ना, फिर दूसरी बार होता है आपके थोड़े बढ़ जाते हैं, चार पांच बढ़ जाते हैं, कौन जिम्मेदार है उसका? आप यानी यूएपीए का अमेंडमेंट का बिल लाती है अमित शाह, आप सपोर्ट करते हैं उसको लोकसभा में, आप सपोर्ट करते हैं। दिल्ली हाई कोर्ट में जजमेंट आता है, फॉरेन फंडिंग बीजेपी और कांग्रेस को हुई, एक्शन लो। आप नहीं सुन लीजिए तो भाई आप फर्क दिखाइए ना। भारत जोड़ो की बात अगर आप करेंगे कि भाई किसी एक शख्स के लिए, किसी एक शख्स की आ, उसकी इज्जत में, उसके सियासी मुस्तकबिल को रोशन बनाने के लिए जुड़ जाओ, मैं नहीं जुड़ूंगा।
ठीक है, आप आप कह रहे हैं कि ये भारत यात्रा जो है एक शख्स के लिए है, थोड़ी ठीक है,
नहीं नहीं, वो वो कर उन देखिए वो किसी पार्टी का प्रोग्राम है, उनका ऑफिशियल प्रोग्राम वो कर ले, हमको इतराज नहीं है, बिल्कुल करें,
ठीक है, ठीक है। आप थोड़ी देर पहले नीतीश कुमार जो कोशिश कर रहे हैं उन पर भी उंगली उठा रहे हैं, उन पर भी सवाल उठा रहे हैं।
बिल्कुल।
तो देश में जो न, आप मानते हैं कि बीजेपी का अल्टरनेटिव होना चाहिए, नफरत की सियासत का अल्टरनेटिव खड़ा होना चाहिए, लेकिन ऐसी कोई कोशिश होती है तो आप उसका विरोध करने लगते हैं।
मैं
प्रकारांतर से वो बात फिर साबित होती है कि राजनीतिक तौर पर आप देखते जरूर हैं कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ सियासत कर रहे हैं, लेकिन वास्तव में आप उनकी मदद कर रहे होते हैं। जी,
अब देखिए भाजपा की हम मदद कर रहे हैं भाई, ये मैं जितने भी बातें आपके सामने करा हूं कांग्रेस पार्टी के, ये फैक्ट नहीं है क्या? बिल्कुल फैक्ट है ये।
फैक्ट तो सवाल भी है,
है नहीं सुनिए, आ, आप अगर अब ये आपने भाजपा अगर आज सत्ता में है तो क्या कांग्रेस जिम्मेदार नहीं है उसकी? आपकी वजह से तो बीजेपी आई ना।
तो
गुजरात सुनिए, गुजरात में आखिरी मर्तबा एक मुस्लिम एमपी 1984 में हुआ था। मैं जिम्मेदार हूं उसका, मैं जिम्मेदार हूं उसका।
नहीं, अपना रोल तो बताइए।
तो सुनिए, देखिए आपने कहा कि भाजपा आप मिला दी मेरे को, गुजरात में चुनाव हुआ पिछले मर्तबा, आप हार गए, मैं जिम्मेदार हूं उसका, मुसलमान जिम्मेदार है उसका। मैं इसीलिए कह रहा हूं कि नरेंद्र मोदी को अगर दोबारा 24 में सरकार बनाने से रोकना है, आप चेहरों से मुकाबला मत करिए, भारत के 543 पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसीज में वहां जाइए।
आप पर यह आरोप क्यों लगता है कि आप बीजेपी की बी टीम है?
अगर मैं हर एक के इल्ज़ाम की फिक्र करना शुरू कर दूंगा तो मैं काम नहीं कर पाऊंगा ना। वो पुकारते रहे, मैं मैं अपना काम करता रहूंगा। भाई मेरे मरने के बाद तो कोई ये तो नहीं कहेगा कि इसने सौदा किया था अपने ईमान का, या फिर ये गुलाम हो गया था किसी इख्तदार पर बैठने वालों का। मेरा काम करूंगा मैं। देखिए जो सच्चाई है उसको बयान करना है, और भारत के मुसलमानों के समझना है कि भारत को अगर मजबूत बनाना क्या है तो भारत के मुसलमानों के पॉलिटिकल वॉइस होनी चाहिए। अगर आप रेडिकलाइजेशन को, अगर आप फ्रिंज एलिमेंट्स को, ब्लैक शीप बोले, सबको अगर कमज़ोर करना चाहते हैं तो इस खाने को आपको पूरा करना है। और ये जो नाम निहाद सेकुलर पार्टियां हैं वो कभी नहीं चाहेंगे। और भाजपा तो खैर उनके पास अब तो ना लोकसभा में कोई मुस्लिम एमपी था, ना राज्यसभा में अब है, उनको फिक्र ही नहीं है मुस्लिम वोट की, उनको सिर्फ हिंदू वोट की फिक्र है। तो मुसलमान क्या करें फिर भाई? हर एतबार से मुसलमानों का जो आप सोशियो इकोनॉमिक एजुकेशन इंडिकेटर्स हैं आप देख लीजिए, तो इस पर बात नहीं होगी। तो इसका कनेक्शन पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन से है।
ये आरोप आप पर क्यों लगता है? कभी आपने सोचा इस बारे में?
मुझे फिक्र नहीं है सर, आरोप लगाना उनका काम है, काम करना मेरा काम है ना। वो सिर्फ आरोप लगा सकते हैं, जमीन पर जाकर काम करना मेरा काम है। मैं फिरता रहूंगा जब तक जिंदा अल्लाह मुझे रखेगा, मैं मेहनत करूंगा, काम करूंगा, अपनी बात को रखूंगा। सच्चाई है। जब सर मदरसे का सर्वे का उठाया था उस वक्त आपने कहा कि ये अपील गलत कर रहे हैं। आपने देखा जमीयतुल उलमा ने जिम्मेदारी का एक पैगाम दिया, दारुल उलूम देवबंद में मीटिंग होने जा रही है 24 सितंबर को। ये तो सच्चाई है, बोलना पड़ेगा ना, उसमें बुरी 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 बात क्या।
चलिए आगे चलते हैं, आखिरी पड़ाव पर हैं। मैं आपसे 5 सवाल पूछूंगा, हर सवाल के साथ 2 ऑप्शन दूंगा और उसमें से आपको एक चुनना है। तीसरा ऑप्शन है आप उसको पास कह सकते हैं।
नहीं नहीं, पास नहीं, मैं अपना जवाब दूंगा। चुनने की आदत मत डालिए, ये चुनना जनता का काम है, मेरा काम नहीं है।
चुनना है ना आपको जनता ने।
हाँ, जनता ने मुझे चुना है।
ये जो रैपिड फायर राउंड है, ये आप कई कई बार इसका दो दो बार आपने सामना किया है और जब आप पहली बार आप इसका सामना कर रहे थे आज से करीब 7 साल पहले, और वो वीडियो करीब 1 करोड़ लोगों ने अब तक देखा है, उसमें आपने 5 में से एक भी जवाब नहीं दिया था। दूसरी बार जब आप आए थे तो आपने 5 में से 4 जवाब दिए थे और आपने कहा था कि यूं बुलाते रहिए, मैं आगे और इंप्रूव करूंगा।
बहुत अच्छा किया मैंने जी।
पहला सवाल है, सीबीआई, ईडी और इनकम टैक्स, आपको क्या लगता है कि इसका ज्यादा इस्तेमाल कांग्रेस ने किया या बीजेपी ने?
दोनों ने किया, दोनों ने किया।
ज्यादा इस्तेमाल किसने किया?
दोनों ने किया, दोनों ने किया, नहीं दो, दोनों ने किया, दोनों ने किया, दोनों ने किया, बिल्कुल किया दोनों ने।
हाँ, दोनों ने किया, पर ज्यादा किसने किया?
कई मिसालें दे सकता हूं मैं आपको। जगन मोहन रेड्डी को जेल को जेल में किसने डाला? और वही जगन मोहन रेड्डी जब जेल में थे तो प्रणब मुखर्जी के लिए वोट मांगने के लिए किसने भिजाया था? मुझे जाना पड़ा। जगन मोहन रेड्डी जेल में गया, क्यों गया? आज भी बेचारा परेशान है। अब वो बेचारा परेशान है, दोनों से परेशान है अब तो।
ये बताइए कि बीजेपी में आपको कौन ज्यादा पसंद आते हैं नेता के तौर पर, प्रधानमंत्री मोदी या अमित शाह?
नहीं, मेरा भाजपा से एक आइडियोलॉजिकल डिफरेंस है, क्योंकि वो भाजपा नहीं है बल्कि आरएसएस की आइडियोलॉजी पर चलती है, तो इसीलिए आइडियोलॉजी की बुनियाद पर पसंद करना मुश्किल है, पसंद नहीं कर सकते। हाँ, प्रधानमंत्री हैं, हमारे देश के प्रधानमंत्री, उनकी इज्जत करना, इज्जत बराबर करेंगे, मगर ये पसंद का जो मामला होता है ना, ये ज़्यादा पर्सनल हो जा रहा है। ये आप लोग करते होंगे, मुझसे नहीं होता।
बड़ा मुद्दा क्या है, एनआरसी, सीएए या यूनिफॉर्म सिविल कोड?
सबसे बड़ा मुद्दा इस देश के लिए बेरोज़गारी, महंगाई, पेट्रोल की कीमतें आसमान को छू रही हैं, 20 करोड़ लोग बगैर खाना खाए सोते हैं। ये सबसे बड़ा मुद्दा है इस देश के लिए, जो बीजेपी भाग रही है इन चीज़ों से।
कुपोषण है, अशिक्षा है।
बिल्कुल है। एक, एक लाख साठ हज़ार के करीब लोगों ने सुसाइड किया, सुसाइड किया 2021 में। ये बहुत बड़ा मसला है।
इन दो में से आप किसको प्रधानमंत्री के तौर पर देखना चाहेंगे 2024 चुनाव के बाद, केसीआर या नीतीश कुमार?
ये देश की जनता तय करेगी, देश की जनता तय करेगी कि किसको प्रधानमंत्री बनना है, नहीं बनना है। हाँ, रहा सवाल केसीआर से, केसीआर भी बड़े काबिल हैं।
केसीआर चुन लिया मतलब आपने यहां पर,
नहीं नहीं, काबिल हैं, मैंने कहा काबिल हैं, काबिल हैं।
आप उनको देखना चाहेंगे?
नहीं नहीं नहीं, ये देश की जनता तय करेगी, मैं नहीं तय करूंगा। मैं मैं कौन होता हूं तय करने वाला?
और ये सवाल जो है ये पिछली बार भी मैंने पूछा था 7 साल पहले, आपने तब भी जवाब नहीं दिया था। मैं देख रहा हूं कि अब आप क्या करते हैं। मुस्लिमों का बड़ा हमदर्द कौन, समाजवादी पार्टी या तृणमूल कांग्रेस?
ममता बनर्जी ने आरएसएस की तारीफ की, अगर वही बात असदुद्दीन ओवैसी कह देता तो क्या होता था पूरे देश में? सब चलाते, ये मुसलमान, ये मरने के बाद कब्रिस्तान में जगह मत दो, मगर वो बोल सकती हैं।
वो बोल सकती हैं। हमदर्द कोई नहीं है। मुसलमानों को अपने ही दरमियान से अपना एक हमदर्द चुनना पड़ेगा। अगर उनको ओवैसी पसंद नहीं है मत छोड़ दीजिए, मगर आप पहचानिए उन लोगों को जो आपके नाम निहाद हमदर्द हैं। ये हमदर्द नहीं है, इनको सिर्फ आपकी वोट से मोहब्बत है और उससे ज़्यादा कुछ कुछ मोहब्बत नहीं है आपसे।
ओवैसी साहब, आपने हमें समय दिया, सभी सवालों के सीधे तिरछे आड़े सब जवाब दिए। और एक बात तो है कि सात साल पहले मैंने आपसे बात की, फिर छः साल पहले आपसे बात की, दो प्रेस कॉन्फ्रेंस किए, तो तलखी अभी भी है और आप इसे अच्छी बात मानते हैं। इसके साथ तालीम और तरक्की की भी बात हो, और पुरानी आदत भी अभी आपकी है, आप इस इंटरव्यू में भी देखिएगा, आप बहुत बार अभी भी बात करते हुए अपनी आंखें बंद कर लेते हैं। आपने पिछली बार मुझे बताया था कि आप सोचते हैं आंखें बंद करके, तो एक आध बार आप सोच के भी जवाब देते हैं, ये बहुत अच्छी बात है।
आपने बुलाया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। Thank you, आप तमाम का शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद। प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज इतना ही। अगले हफ्ते मिलेंगे एक और खास मेहमान से। तब तक देखते रहिए एबीपी न्यूज़।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।